हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूं अच्छे हूंगे आपकी इंवस्टिंग जरणी अच्छे तरीके से चल रही होगी तो आज हम बात करने वाले हैं इन्फी वीम अवैन्यूज स्टॉक के बारे में और इसका टेकनिकल एनलसिस करेंगे अगर आप चैनल प में पॉजिटिव सिंगनल मिलता है यानि के स्टॉक में मुवमेंट है अब मुवमेंट की तरफ स्टॉक बढ़ रहा है ठीक है और वीकली चार्ट पर हम देखेंगे तो वीकली चार्ट पर भी आपको एक ब्रेकाउट देखने को मिला जो यह वाला लेवल था यह एक रिज चुका है यहां से आपको पैटन भी बनता हुआ दिखा जिसे हम डबलू पैटन के नम से जानते हैं या डबल बॉटम ठीक है और आपको अगर यहां देखें तो इसके अंदर भी चोटे चोटे दो डबलू पैटन यहां पर बना एक और फिर उसके बाद एक डबलू पैट यहां पर बना तो यह दो पैटन कमπरीट ओकर एक डबलू पैटन बड़ा बनता है जिसका ब्रेक आट है अब बात करेंगे टारगेट की तो टारगेट कहां हों पर बनेगा तो यहां से जो इसकी डफ्त है यानि कि इसकी जो गहराई है यहां से लेकरके और इस निकलाइन तक वो लगबग 48% की गहराई है तो आप मान लीजिए स्टॉक 48% का आपको टार्गेट देने वाला है आने वाले कुछ दिनों लेकिन थोड़ा समय देना पड़ेगा इसे आप यह नहीं कह सकते कि यह तर्गेट हमारा अचीव एक महीने में हो जाएगा हो सकता है दो से तीन महीने लग जाए लेकिन आपको इसमें लगबग 48% का टार्गेट देखने को मिल जाएगा जो कि मैं टार्गेट रिकमेंड कर सकता हूँ लगबग 37 रुपे का ठीक है लेकिन वह अभी दूर है short term target की हम बात करेंगे तो short term target आपको लगवक 16 रुपए तक का देखने को मिल सकता है ठीक है और अगर आप बड़े targets के लिए जाना चाहते हैं तो friends आप इसमें लगवक 37 रुपए के लिए जा सकते हैं ठीक है तो आपको अगर वीडियो अच्छी लगती है तो like और share जरूर करें comment section में comment करना न भूले और investment अपने financer advisor और अपने खुद के analysis के अधार पर करें और बात करें से stop loss की तो आप यहाँ पर यह जो support है लगवक 20 रुपए 20 रुपए 80 पैसे के आसपास का तो आप 20 रुपए